हेलो फ्रेंड्स इसके पिछले वीडियो में मैंने इन्फिनिक्स नोट 40 प्रो फोन को रिव्यू किया था तो आज की इस वीडियो में इसी फोन की कुछ ऐसे धमाकेदार फीचर्स बताने वाला हूँ जो की बहुत ही इंट्रेस्टिंग है आप इस फोन में वाट्स आप यूज करो या फिर इस फोन की कैमरा या फिर और भी बहुत सारी अप्लिकेशन से ये सारी अप्लिकेशन में आप अलग अलग फीचर्स को यूज कर पाऊगे इसमें आप WhatsApp call को भी recording कर पाऊगे जो कि बाकिये phone में impossible है without any application मैं इस phone की सारी hidden features के बारें बात करने वाला हूँ बस आपको इस वीडियो को पूरा अंतक ध्यान से देखना है तो फिर चलिए विनादरी की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं तो मैं सबसे पहले बात करने वाला हूँ camera की features की जैसे कि आप ये सारी features तो सारे phone में normally यूज करते ही हो बट इसमें दो ऐसे features दिये हुए हैं जो कि बहुत ही अलग है पहला है sky shop और दूसरा है air shot मैं सबसे पहले बात करूँगा air shot की तो इसके लिए air shot पर click कर देना है तो आप देख सकतो है इसमें आप कुछ इस तरीकी features यूज कर पाऊगे आपको यहाँ पर और यह बहुत सारी faces देखने कोई मिल जाएगी जो आपको यूज करना है आप यहाँ से यूज कर पाऊगे आप यहाँ से इस पर click करके आप photo click कर पाऊगे या फिर आगर आपको video recording करना है तो आपको यहाँ पर long press करना है आप long press करोगे तो आपकी यहाँ पर video record होना start हो जाएगी जैसी कि आपने देखा कि किस तरीके से यह video recording होना start हो गई अगर आप इस video के voice module को change करना चाहते हो तो आप इस पर click कर देना है आपको यहाँ पर बहुत सारी voice module देखने को मिल जाएगी male है, female है, eco है, anime है और monster भी है तो आपको इसमें जो भी module use करना है आप यहाँ से click करके use कर पाऊगे जैसे कि मैं use करता हूँ anime अब recording के लिए यहाँ पर long press करना है तो आप देख सकतो यह recording हो रही है तो आप इसी तरीके से इसकी voice module को भी use कर पाऊगे जो की बहुत ही interesting लग रहा है फिर आपको यहाँ पर इस बैक आ जाना है अब मैं बात करने वाला हूँ a sky shop की इस feature से basically होता क्या है कि आप जो photo click करते हो तो उससे sky को detect करके इसे और enhance कर देता है जो कि देखने में बहुत ही ज्यादा अच्छी लगती है और आपको और भी filter use करना है तो आप इस वाले option पर click करके आप यहाँ से देख सकतो है इसमें बहुत सारी filter दी हुई है आपको day के लिए इधर दिया हुआ है और night के लिए इस तरफ दिया हुआ है आप अगर चाहो तो night की photo को भी click करके उसे enhance कर सकते हो तो friends यह थी camera की कुछ features आपको यह features कैसी लगी हमें comment में जिरूर बताना next features की बाद करूँ जो की है assistant की अगर मैं आप लोगों इस पुछ हूँ आप अपने android phone में कौन से assistant को use करते हो तो ज्यादा तर लोग बोलेंगे google का या फिर Alexa का बट इसमें खुद का assistant दिया हुआ है जैसी के आप देखो Hi Flax I am here जैसी के आप सुन सकते हो इसमें Flax नाम का एक assistant दिया हुआ है जो की बहुत ही अच्छी खासी वर्क करता Full assistance Is there anything specific you'd like to know about Flax or assistance in general अब लहने दे और इसमें interesting बात यह है कि इसमें Google से भी ज्यादा command इसमें दी हुई है तो मैं आपको बताता हूँ कि इसे enable का से करना है तो इसके लिए आपको settings में चले आना है settings में आने के वाद आपको यहाँ पर search कर लेना Flax फिर यहाँ पर आपको Flax voice पर click कर देना है फिर default voice accession पर click कर देना है यहाँ से आपको choose कर लेना Flax फिर आपको बैक आजाना है, बैक आने के बाद आपको यहां पर voice wake up पर क्लिक कर देना है, यहां पर मेरी voice setup है, तो बस आपको यहां पर voice setup करने को आएगा, जिसी कि आप Google में voice setup करते हो, इसी तरीके से इसमें भी करना है, बस यहां पर आपको voice record करने को आएगा, बस आपको अ दोगे तो यहां तक आप इसे command देकर अपने phone को switch off भी कर सकते हो इसी कि आप देखो Hi Follex I am listening Switch off my phone Your phone will turn off in 15 seconds तो आप देख सकतो यह किस तरीके से timing set करके यह automatic phone को switch off कर रहा है तो friends आप देख सकतो यह किस तरीके से command देकर मैंने आपने phone को shut down कर लिया है तो आप भी इस तरीके से अपने Follex assistant को enable करके आप इसे use कर सकते हो अब next features की बात करूँ तो वो है IR remote यह features आपने Xiaomi और OnePlus में देखा होगा बट यह अब Infinix phone में भी available है अब आप Infinix phone में भी IR remote को use कर पाओगे यानि कि आप सारे remote को access एक ही phone से कर सकते हो तो इसके लिए आपको अपने control panel को इस तरीके से आपको नीचे कर लेना है फिर आपको यहीं पर आपको IR remote control का option मिल जाएगा तो आप यहाँ सभी क्लिक करके फिर यहाँ पर प्लस आइकन पर क्लिक करके आपको यहाँ पर सारी चीज़े यहाँ पर सो हो जाएगे तो जैसे कि आप देख सकते हो यह मेरी remote आ चुकी है तो आप यहाँ से इस remote को यूज़ कर सकते हो या फिर आपको QR code के थुरू आपको remote को सर्च करना है तो आप यहाँ पर add device पर क्लिक कर देना है तो यहाँ पर आप QR code को scan करके आप remote को access कर सकते हो यहां से इनेबल कर सकते हो तो फ्रेंड्स अब मैं बात करने वालों WhatsApp से लिटेट फीचर्स की इसमें मैं आप लोग को बताऊंगा कि इसमें आप कौन को सी फीचर को यूज़ कर पाऊगे और इसमें कौन को सी फीचर्स दी हुई है वो मैं आपको दिखाता हूँ बाकी से फीचर्स के बताने हैं अगर आप आपने smart panel को enable नहीं किया है तो आप सेटिंस में जाकर आप इसे enable कर लें यहां पर आपको smart panel नाम का एक फीचर्स होगा आपको बस इसे enable कर लेना है यहां जैसी कि बागी आप call को recording नहीं कर सकते हो बट इस phone में आप recording कर सकते हो बस आपको side world को enable कर लेना है आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर voice changer दिया हुआ और call recording दिया हुआ अगर आप voice changer पर टाइब करोगे तो आपको यहाँ पर voice module देखने को मिलेगा अगर आप चाहते हो कि आपका real voice सामने वालों को ना पता चले तो आप voice, woman या फिर girl को या फिर uncle को चूझ कर सकते हो तो यह तो भी audio call मैं आप करता हूँ video call जैसी आप video call करोगे आपको यहाँ पर side war दिख जाएगा यहाँ पर आपको call recording दिया है यानि कि आप call recording इसमें भी कर सकते हो यहाँ फिर voice changer दिया हूआ और video retouching दिया यानि की आप video retouching को यूज कर सकते हो याठी अपने video को retouch कर सकते हो यहाँ पर fill light दिया हो यानि कि आप ऐसे जगह हो जहां पर अंधेरा है तो आप fill light का use कर सकते हो यानि कि a screen flash तो यहाँ पर a screen flash हो जाएगा फिर flash light fill पर click करोगे तो आपको यहाँ पर front वाला light on हो जाएगा फिर यहाँ पर t emoji भी दिया होँ यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपका emoji show होगा आपका face नहीं show का emoji show होगा इस तरीके से यूज़ कर सकते हो मैं इस वीडियो में बस इतना ही फीचर्स बताने वाल हूँ अगर आपको इस फोन की और ही फीचर्स जाननी है तो हमें कमेंट जरूर कर देना मैं उस पर वीडियो जरूर बनाऊंगा तो फिर बस आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में